आज मैं आपके साथ लॉन्ग अनारकली के आसान स्टेप्स शेयर करने वाली हूँ। फ्रेंड्स, पूरी डिटेल जानने के लिए वीडियो एंड तक ज़रूर देखें। फ्रेंड्स, ये जो फैब्रिक है ये मेरे बुटीक का कलेक्शन है। अगर आप भी इसे परचेज़ करना चाहते हैं तो स्क्रीन पर दिखाए गए नंबर पर मुझे व्हाट्सअप करें। ये लॉन्ग अनारकली ड्रेस बनाने के लिए मैंने टॉप का फैब्रिक साढ़े तीन मीटर लिया है। बॉटम में हम पैंट बनाएंगे। इसमें मैंने सिर्फ कुर्ता डिज़ाइन शेयर किया है। कपड़े को मैंने पूरा खोल दिया है। देखिए, ये है कपड़े की लंबाई, ये है चौड़ाई। अब हम कपड़े को इस तरीके से चौड़ाई में फोल्ड करेंगे। अब कुर्ता डिज़ाइन में जो टॉप पार्ट है उसके लिए हम यहाँ से लंबाई निकालेंगे। उसकी लंबाई है चौदह इंच, तो पंद्रह इंच लंबा यहाँ से कपड़ा हमें अलग करना है। अब देखिए, यहाँ पर हमें ध्यान देना है कि चेस्ट साइज़ के हिसाब से यहाँ पर बैक पैनल और फ्रंट पैनल इस कपड़े में से निकल रहे हैं कि नहीं। अगर नहीं निकल रहे तो हमें ये दो हिस्सों में कट करना होगा। यहाँ पर मैं 38 साइज़ के लिए बनाऊंगी तो वो कपड़ा इसमें से निकल रहा है, तो अब इसको ही हम फिर से चौड़ाई में फोल्ड करेंगे। यहाँ शोल्डर लाइन है साढ़े सात इंच, आधा इंच हम ड्रॉप करेंगे और फिर से आर्म होल लेंथ साढ़े सात इंच पे निशान लगाएंगे। यहाँ बस्ट लाइन है 38, उसका चौथा भाग करके हम सिलाई का ऐड करेंगे। यहाँ एक इंच मैंने सिलाई का दिया है। कमर की साइज़ है 32, उसका हम चौथा भाग करेंगे और उसमें भी एक इंच तक सिलाई का छोड़ेंगे। अब इन दोनों निशानों को इस तरीके से मिला लें। यहाँ से हम इस तरीके से गोलाई वाला शेप देंगे आर्म राउंड के लिए। कमर पर हम एक इंच तक इस तरीके से निशान लगाकर और हल्की सी गोलाई में कटिंग करेंगे। गले की जो चौड़ाई है वो हम तीन इंच रखेंगे और जो आधा इंच ड्रॉप किया है इन दोनों को इस तरीके से शोल्डर स्लोप में मिला लें और इसकी कटिंग करें। अब देखिए, जो साइज़ के हमने ये निशान लगाए थे वहाँ पर इस तरीके से छोटे कट लगा दें तो जब हम सिलाई करेंगे तो फिर से मेज़रमेंट की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अब इसमें से एक पैनल को हटा लें। अब यहाँ पर हम फ्रंट आर्म राउंड की कटिंग करेंगे। इस तरीके से एक इंच डीप कटिंग कर लें। बैक में हम यहाँ पर गले की चौड़ाई पौने तीन इंच रखेंगे और दो इंच लंबा यहाँ पर राउंड नेक इस तरीके से कट करेंगे। अब हम kurti के लिए अम्ब्रेला स्कर्ट कट करेंगे। देखिए, इसमें प्रिंट का ध्यान रखना है। यहाँ पर प्रिंट एक तरफा है तो दो पैनल्स मैंने अलग-अलग कट किए हैं। अब इसमें से हम पहले जो उल्टी साइड की प्रिंट है उसको सीधा करेंगे।
देखिए, एक पैनल को इस तरीके से घुमाएं और प्रिंट को सीधा करें। अब दूसरा पैनल भी हम इसके ऊपर अच्छे से बिछाकर और दोनों को बराबर करेंगे। अब देखिए, दोनों पैनल्स की प्रिंट एक साइड है। अब जब हम अम्ब्रेला स्कर्ट कट करते हैं तो जितनी भी अम्ब्रेला स्कर्ट की लेंथ चाहिए उससे करीब 12 इंच लंबा कपड़ा लें। देखिए, यहाँ पर 37 इंच लंबी मुझे स्कर्ट बनानी है तो मैंने ये 49 तक कपड़ा लिया है। अब देखिए, ये दो पैनल्स हैं, इसको हम कोने से पकड़कर इस तरीके से कोन शेप में फोल्ड करेंगे। अब देखिए, जो बंद वाली साइड है वो मैंने अपनी तरफ रखी है। अब यहाँ कोने पर हम जो टॉप पार्ट की कटिंग की है उसको इस तरीके से कमर से बराबर करेंगे। देखिए, ये ध्यान रखिएगा कि स्कर्ट की और टॉप की दोनों की जो बंद वाली साइड है एक तरफ होनी चाहिए। इस तरीके से कमर का निशान लगा दें। अब इसको हम फिर से एक बार मेज़र करेंगे। ये जो साइज़ मैं दिखा रही हूँ इस तरीके से ये साइज़ दोनों तरफ से और बीच में इक्वल होनी चाहिए। इन सभी निशानों को मैंने इस तरीके से मिलाया है। अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे। स्कर्ट में जो कमर की कटिंग है वो हो चुकी है। अब हम इसको एक बार फिर से फोल्ड करेंगे और नीचे से गोलाई देंगे। अम्ब्रेला स्कर्ट की लेंथ मुझे 37 इंच रखनी है। तो देखिए, इस तरीके से हम पहले साइड से यहाँ कपड़े पर निशान लगाएंगे 37 इंच पे। अब यहाँ कपड़े के बीच में हम इस तरीके से मेज़र टेप को रख के और फिर से 37 इंच पे निशान लगाएंगे। पूरे में 37 पे इस तरीके से निशान लगाएं और सबको मिलाते जाएं तो इससे जो अम्ब्रेला स्कर्ट की नीचे गोलाई है वो एकदम परफेक्ट बैठेगी। देखिए, इसकी मैंने कटिंग कर ली है। ये अम्ब्रेला स्कर्ट पूरा कट हो चुका है। अब देखिए, अम्ब्रेला स्कर्ट में एक साइड से जॉइंट आता है। अब हम इस जॉइंट के लिए कपड़ा निकालेंगे। इस स्कर्ट में से जो साइड से एक्स्ट्रा कपड़ा निकला है उसको इस तरीके से इस जॉइंट के ऊपर बिछाएं और सेम साइज़ में निशान लगाकर इसकी कटिंग कर लें।
ये जॉइंट के लिए भी कपड़ा हमने निकाल लिया है। अब बाकी बचे हुए कपड़े में से हम स्लीव्स कट करेंगे। यहाँ मैंने थ्री फोर्थ स्लीव्स कट की हैं, इसकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। अब पैटर्न के लिए मैंने ये पेस्टिंग पेपर लिया है। पेस्टिंग पेपर की लंबाई हमें तेरह इंच रखनी है। यहाँ गले की चौड़ाई हम तीन इंच लेंगे। गले की लंबाई हम छः इंच रखेंगे। चार इंच तक हमें राउंड नेक का शेप देना है और दो इंच तक हमें इस तरीके से वी में निशान लगाना है। अब इस योक को हमें यू शेप देना है, तो इस तरीके से साढ़े चार इंच पे चौड़ाई में निशान लगाएं और इसे नीचे तक इस तरीके से सीधा कर लें। अब हम इस योक को इस तरीके से यू शेप में निशान लगाएंगे और इसकी कटिंग कर लेंगे। योक की कटिंग हो चुकी है। अब इसमें जो मैं potlibuttons वाला पैटर्न लगाऊंगी तो इसके लिए हमें पहले बॉटम वाला कपड़ा आधे में पेस्ट करना है। आधे में से इस तरीके से चिपका कर यहाँ पर हम potlibuttons को स्टिच करेंगे। potlibuttons लगाने के बाद जो बाकी आधा हिस्सा है उसको इस तरीके से यहाँ पर सिलाई लगा के जोड़ें और उसके बाद उसे पेस्ट करें। अब यहाँ पूरे योक पर यहाँ पर मैंने डोरी पाइपिंग बनाई है, तो पूरे योक पर हमें डोरी पाइपिंग लगानी है। आप यहाँ लेस भी लगा सकते हैं। डोरी पाइपिंग का जो फेस है वो मैंने अंदर की तरफ रखा है। अब हम इसको पीछे की तरफ घुमाकर एक बार अच्छे से आयरन करेंगे और योक को तैयार करेंगे। योक तैयार होने के बाद अब फ्रंट पैनल को उल्टा रखें। उल्टे साइड में इसके ऊपर हम योक को भी उल्टा रखेंगे और इस नेक को सिलाई करके और तैयार करेंगे। पूरे राउंड नेक पर मैंने छोटे कट लगाए हैं। वी में भी बिल्कुल एंड तक कट लगाना है। अब इस योक को इस तरीके से सीधा करके और आगे की तरफ घुमाएं। अब योक पर हम इस तरीके से यू शेप में सिलाई करके और इसे यहाँ पर फिक्स करके फ्रंट पैनल को तैयार करेंगे। अब हम फ्रंट पैनल में ये अम्ब्रेला स्कर्ट जॉइन करेंगे। टॉप पार्ट को और स्कर्ट को दोनों को आमने सामने रखकर और यहाँ कमर से सिलाई करके इन दोनों को जोड़ दें। इसमें जो नीचे स्कर्ट में जॉइंट था वो मैंने जॉइंट कर लिया है, आप चाहें तो वो बाद में भी कर सकते हैं। अब देखिए जो बैक पैनल है वहाँ पर भी राउंड नेक के लिए मैंने सेम साइज़ की पट्टी ली है। यहाँ सीधे साइड में इसे यहाँ रखकर और सिलाई करें और राउंड नेक को तैयार करें। अब बैक पैनल में भी हम यहाँ अम्ब्रेला स्कर्ट को टॉप पार्ट के साथ जोड़ देंगे। बैक पैनल भी तैयार है। अब फ्रंट पैनल और बैक को दोनों को आमने सामने रखें।
और यहाँ शोल्डर लाइन से दोनों को जोड़ दें। शोल्डर लाइन जोड़ने के बाद अब हम स्लीव्स को तैयार करेंगे। स्लीव्स को मैंने उल्टा रखा है। अब यहाँ बॉटम की स्ट्रिप पर भी मैंने इस तरीके से डोरी वाली पाइपिंग लगाई है। इसको इस तरीके से सिलाई करके इस पूरी पट्टी को आगे की तरफ घुमाएं और यहाँ ऊपर की तरफ भी सिलाई करके स्लीव्स को तैयार करें। दोनों स्लीव्स तैयार करने के बाद अब हम इस kurti में स्लीव्स लगाएंगे। स्लीव्स लगाने के टाइम ये ध्यान रखिएगा कि स्लीव्स की फ्रंट कटिंग और kurti की जो फ्रंट कटिंग है दोनों आमने सामने होनी चाहिए। इस तरीके से पूरे आर्म राउंड पर स्लीव्स लगाएं। स्लीव्स लगाने के बाद अब हमें इस लॉन्ग kurti के साइड बंद करने हैं। अब यहाँ स्लीव्स में भी जितना भी आपने कपड़ा रखा है उतना पूरा अंदर दबाना है और स्लीव से लेके बिल्कुल एंड तक हमें kurti के साइड्स बंद करने हैं। कटिंग के टाइम हमने यहाँ कट लगाए थे तो दोनों को आपस में मिलाएं। कमर तक बिल्कुल फिटिंग देनी है और कमर के बाद कपड़ा कम करते जाएं और बिल्कुल एंड तक बंद करें। दोनों साइड बंद करने के बाद अब यहाँ नीचे घेरे में भी हम पाइपिंग लगाएंगे। इसके लिए मैंने देखिए पाइपिंग को फोल्ड करके रखा है, जैसे हम डोरी पाइपिंग बनाते हैं, मगर यहाँ पाइपिंग में मैंने डोरी नहीं डाली है। अब कपड़े का जो बंद वाला साइड है वो अपनी तरफ रखें और पाइपिंग की साइज़ जितना कपड़ा छोड़ के इस तरीके से सिलाई करें। सिलाई करने के बाद अब इस पाइपिंग को पूरा हम पीछे की तरफ घुमाएंगे। देखिए इस तरीके से पाइपिंग का शेप दिखेगा। अब जितनी चौड़ी ये पट्टी है वहाँ पर सिलाई करके और इसे पूरी गोलाई में सिलाई करके और तैयार करें। ये लॉन्ग umbrellakurti design तैयार हो चुकी है। पहनी हुई भी काफ़ी स्मार्ट लुक देती है। कैजुअली ओकेजनली आप इसे ट्राई कर सकते हैं। फ्रेंड्स, आपको मेरा ये डिज़ाइन और ये मेथड कैसा लगा लाइक शेयर कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you watching for this video.